अस्सलाम वालेकुम, Aniqa Nisar here. आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा and obviously bell icon for getting the notifications. मैंने थोड़ी देर पहले वीडियो बनाई थी जिसके अंदर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उनकी चेंज ऑफ कमांड का आज इवेंट था, सुबह के टाइम था रावलपिंडी जीएचक्यू के अंदर। अ, उसमें बहुत सारे मामलात हुए, सिर्फ और सिर्फ चेंज ऑफ कमांड नहीं चल रही थी बल्कि सियासत भी साथ साथ चल रही थी क्योंकि बहुत सारे सियासतदान उधर मौजूद थे। मेरी जिन जिन से मुलाकात हुई मैं उनका चीदा चीदा आपके सामने नाम लिए देती हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में से राजा परवेज़ अशरफ साहब वहाँ मौजूद थे जो कि स्पीकर कौमी असम्बली हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी उधर मौजूद थे जो कि फॉरेन मिनिस्टर और सरबराह हैं आ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और भी बहुत सारे लोग थे, लेकिन मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लोगों का नाम इस टाइम पर ले रही हूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मरियम औरंगज़ेब साहिबा थी, राना सनाउल्लाह साहब थे, not just that Khwaja Asif साहब थे, इसहाक डार साहब थे और बहुत सारे और लोग थे। आ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी मुझे हम्माद अजहर साहब नज़र आए, फैसल वावडा साहब भी मौजूद थे। आ, इसके साथ साथ और इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़ तो थी ही थी, लेकिन मैं इनकी तरफ ही ज़रा ध्यान दूंगी। एक पर्सनालिटी जिनके बारे में आज बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि पता नहीं वो असेंबलियाँ तोड़ेंगे या नहीं तोड़ेंगे, वो है Pervaiz Elahi साहब। और Pervaiz Elahi साहब उधर मौजूद थे। और आपको पता है कि अभी टग ऑफ वॉर कितनी शदीद चल रही है कि Imran Khan साहब ने अनाउंस कर दिया था अपने छब्बीस के जलसे के अंदर रावलपिंडी में कि हम लोगों ने असेंबलियाँ तहलील कर देनी है, और उधर Pervaiz Elahi साहब सीएम हैं, वो क्या तहलील करेंगे या नहीं करेंगे असेंबली, ये एक अहम सवाल बन गया। फिर तहलील होगी या फिर रेजिग्नेशंस आएंगे, ये भी एक डिबेट चल रही है। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब और Pervaiz Elahi साहब के बीच में एक बड़ा इंटरेस्टिंग मुकालमा हुआ इस दौरान, और वो जो मुकालमा था आ, वो बेसिकली था इन्हीं असेंबलियों के तोड़ने या ना तोड़ने के हवाले से। राना साहब ने चौधरी साहब को बोला कि आपके यहाँ रवादारी ख़त्म हो गई है। चौधरी Pervaiz Elahi साहब ने कहा कि हमारे यहाँ बिल्कुल रवादारी ख़त्म नहीं हुई है, अभी भी मौजूद है। राना सनाउल्लाह साहब ने एक शिकवा किया, एक शिकायत की, कहते हैं कि चौधरी साहब असेंबलियों का क्या कर रहे हैं। Pervaiz Elahi साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब दिया, ना हाँ में दिया ना ना में दिया। कहते हैं कि राना साहब असेंबलियाँ टुटन दा मामला ते अल्लाह ते सुट दियो, यानी असेंबलियाँ टूटने का मामला अल्लाह पे छोड़ दें, हमसे मत पूछें। सो अभी सिचुएशन इस तरह की है कि मेरे पीएमएलएन के ज़राए कह रहे हैं कि आ, हम लोगों को कुछ अच्छे आसार Pervaiz Elahi साहब की तरफ से नज़र आ रहे हैं। अच्छे आसार का मतलब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये है कि किसी तरीके से शायद असेंबलियाँ ना तोड़ें। कुछ और ज़राए जो कि Pervaiz Elahi साहब के करीब हैं वो भी यही इशारा दे रहे हैं कि Pervaiz Elahi साहब अभी असेंबलियाँ तोड़ने के मूड में नहीं है। लेकिन पीटीआई के मेरे ज़राए ये कह रहे हैं कि Pervaiz Elahi साहब और मुअन्नस इलाही, मुअन्नस इलाही बेसिकली इस तमाम सिचुएशन के अंदर कैटलिस्ट हैं, वही वो हैं जो कि अपने वालिद साहब को पीटीआई की तरफ लेकर आए। आ, ये जो पुलसरात था इससे पार कराने के अंदर पीटीआई की तरफ लेकर आने में मुअन्नस इलाही का एक बहुत अहम किरदार था। वो चौधरी शुजात साहब के बहुत सारी बातों का ट्विटर के ऊपर मजाक भी उड़ा चुके हैं।
कुछ शिकायत आई थी बेसिकली चौधरी शुजात साहब की फैमिली से, आ, उसका भी मजाक उड़ा चुके हैं। तो ऐसी सूरत हाल में मूनिस इलाही साहब ने तो अपनी सारी कश्तियाँ जला दी हैं, अब उनके वालिद उनका साथ देंगे या नहीं देंगे ये एक अहम सवाल है। लेकिन क्योंकि मैंने कहा कि मूनिस इलाही साहब इस सारी सिचुएशन के अंदर कैटलिस्ट हैं, तो ऐसा लगता है कि किसी तरीके से Pervaiz Elahi साहब को एक बार फिर वो राम करने में कामयाब हो जाएंगे। तगोदो जारी है, इसलिए क्योंकि असम्बलियाँ तोड़ने या तहलील करने का मामला इतना आसान नहीं है। अगर Pervaiz Elahi साहब ये गवर्नर को कह देते हैं कि मैंने असम्बलियाँ तहलील करनी है, तो फिर गवर्नमेंट गवर्नर को, गवर्नर पंजाब को, बलीगुर रहमान साहब को ये काम करना ही करना पड़ेगा, चाहे वो एक दिन डिले करें या दो दिन डिले करें, उसके बाद वो ऑटोमेटिकली मामला हो जाएगा। दूसरी तरफ अगर रेजिग्नेशंस होते हैं तो तकरीबन साढ़े पाँच सौ से छः सौ के करीब मेंबरान हैं जो कि रिज़ाइन करेंगे, और उसकी जवाब इलेक्शन कमीशन ऑलरेडी दे चुका है कि हम लोग बाईस अरब लगाने को तैयार हैं, लेकिन इंतखाबात हम लोग जो है वो अर्ली नहीं करेंगे, हम ज़िमनी इंतखाबात की तरफ जाएंगे। तो ये टग ऑफ वॉर है, इसके अंदर जो पहले डिसीजन ले लेगा और अपने सारे इत्तेहादियों को मना लेगा वही सबसे ज़्यादा आगे बढ़ेगा। ऐसी सूरत हाल में ही शहबाज शरीफ साहब जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं और जरदारी साहब की मुलाकात भी हुई है, और आपको पता है जरदारी साहब जब हरकत में आते हैं तो फिर हरकत में बरकत वाली सूरत हाल होती है, और Pervaiz Elahi साहब का मूड भी अभी फिफ्टी फिफ्टी लग रहा है, तो कहीं कुछ तब्दीली उधर ना आ जाए। अनीका निसार को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।